हाई गाइस वेलकम टू आरके बायोग्राफी चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वन ओफ दे बेस्ट एंड माइ फेवरेट कोरियोग्राफर मुदसर खान की तो चलिए शुरू करते हैं मुदसर खान को तो आप सब जानते ही होंगे आज वो इतने बेस्ट कोरियोग्राफर एंड डानसर हैं कि उनको सब जानते ही हैं तो आज हम उनकी बायोग्राफी ट्रगल एंड सक्टा स्टोरी के बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मुदसर खान का जन्म 20 अक्टूबर 1987 को मुंबाई महराश्टर में हुआ था उनको बच्पन से ही डानस करना और देखना बहुत अच्छा लगता था वैं आठ साल से ही डानस में बहुत अच्छे डानसर रह चुके हैं उन्होंने अपनी स्टर्डी MSS खालसा हाई स्कूल गोरे गाउं मुंबाई से की हैं और मुदसर खान एक बहुत ही गरीब परिवार से हैं वो अपने परिवार के साथ अंबेड कर नगर जुकियों में रहा करते थे पढ़ाई कम्पलीट हो जाने के बाद उन्हें कोलेज की स्टडी प्रकास इगरी कोलेज मुंबाई से की गए उसके बाद उन्होंने कुछ बढ़ा करने की सोची इससे पहले वो कुछ पैसे कमाने के लिए डांसिंग स्कूल में डांस किया करते थे और अपने घरवा लोग को खुश किया करते थे और थोड़ा पैसे कमा कर दिया करते थे विकोस उनके घर में पैसों की बहुत प्रोबलम हुआ करती थी फिर कुछ तिनों बाद मुदसर खान ने बड़े-बड़े डांसिं बोलीवुड के स्टार सलमान खान सर से मिलने का मौका मिला फिर मुदसर ने सलमान सर से बात की और उनकी मूवी का एक सौंग कोरियोग्राफ किया मही से ऐसा कोरियोग्राफर उनकी जरनी स्टार्ट हुई उन्हेंने फर्स्ट सौंग दबंग मूवी में कोरियोग्राफ किय दूबंग में कॉरियोग्राफ करने के बाद उन्होंने सलमान सर के लिए होते सुंग कॉरियोग्राफ किये और सलमान खान के बेस्ट फरेंड और फेवरेट कॉरियोग्राफर बन गए फिर उन्हें एक दांसिक रैलिटी शो डी-ा, डी सीजन 4 मिला इससे उनकी बहुत ज़्यादा पहचान बन गई और अब एज़ा कोरियोग्राफर वो बहुत फेमस हो गए थे और वह एक अच्छे मुकाम पर पहुच गए थे बाद में वो शो डियाइडी लिटिल मास्टर 3 और डियाइडी सीजन 3 के जज़ भी बने और डियाइडी सीजन 6 के जज़ भी बने दोजर दस से दोजर अठारह तक उन्होंने दबंग वन, टू, इश्क पैरिस, बोस, जैहो, फुगली, देज, ओत्तेरी, किक, रामलीला और बहुत से फिल्मों के लिए काम किया है मुदसर खान बहुती कम उम्र में एक अच्चे कोरियोगराफर बन गए है उनके फेवरेट डांसर माइकल जेक्शन और बॉलीवुड में रितिक रोशन और गोविंदा है बॉलीवुड में उनके फेवरेट एक्टर सल्मान खन, होलीवुड में रोबर्ट, डॉनी जूनियर और उनके फेवरेट कोरियोगराफर इनना बॉलीवुड प्रभुदेवा और गनेश अचार रहे हैं एंड डेव स्कोट उनके इंटरनेशनल फेवरेट कोरियोगराफर हैं तो यही थी उनकी सक्सेस का राज और उनका स्ट्रगल कि कैसे उन्होंने मेहनत करके इतनी कमर उम्र में इतनी ज़्यादा सक्सेस हासिल कर ली तो यही थी आज की वीडियो आई होप आपको अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और मुदस सर्खान के साथ नीचे कमेंट्स करें बताएं वीडियो कैसे लगी अच्छी लगी या बिकार लगी एंड नेक्स्ट वीडियो के टोपिक सजच कर सकते हैं मुझे कमेंट में एंड चैनल सब्सक्राइब करें अगर आपको बायोग्राफिय वीडियो दिखना अच्छा लगता है और पैल आइकन जरूर दबाएं तो बाई